ये पहले वाले हिंदुस्तान से बहतर इंफॉर्म्ड है मगर ये भी हिंदुस्तान की समझ नहीं है, सुपरफिशल है मगर उस यात्रा में दो चीजें बड़ी क्लियर थे एक कि हिंदुस्तान नफरत का देश नहीं है महबत का देश है और इस देश में इसके डियने में रिस्पेक्ट, महबत ये बहुत गहरा है तो चलते चलते मेरे दिमाग में ये सवाल आना शुरू हुआ कि अगर ये नफरत का देश नहीं है ये पहला देश है जिसने इंडिपेंडनेंस की लड़ाई महबत से लड़ी और कोई देश है ये नहीं मतलब कहते हैं कि सिविल राइट्स मूव्मेंट गांधी जी की फिलोसोफी उसने गांधी जी की फिलोसोफी का प्रयोग किया मगर जो उनको डाइरेक्शन किस ने दिया उनको डाइरेक्शन गांधी जी ने दिया हिंदुस्तान ने दिया South Africa में में गया था Mandela जी ने मुझे यही कहा कि हमें जो ہजार दिये गए हमारी freedom struggle के जो हजार दिये गए वो आफ्रिका के अफ्रिका के उजार नहीं थे वो आपके उजार थे हिंदुस्तान के उजार थे और वो उजार हमें गांदीजी ने दिये तो जब मैं चल रहा था मैं मेरे दिमाग में सवाल आया कि अगर हिंदुस्तान मोहबत का देश है तो इसमें नफरत क्यों फैल रही है क्योंकि इतना असान नहीं होना चाहिए नफरत को फैलाना हुम कहते हैं बीजेपी नफरत फैलाती है बट कोई ना कोई foundation तो होगा कोई नो कोई basis तो होगी इस नफरत की तो यह मेरे यह सवाल मेरे डिमाग में था और आस्ते आस्ते मुझे बात समझ आने लगी कि नफरत का कारण अन्याए है कि ये देश में गरीबों के साथ किसानों के साथ दलतों के साथ, महिलाओं के साथ युवाओं के साथ, सब के साथ हर रोज अन्याए होता रहता है 2-3% लोग हैं इस देश में जिनको न्याए का एक्सेस मिलता है 2-3% जादा से जादा 5% लोग है उनके लिए कौर्ट्स काम करते है उनके लिए सरकार काम करती है सारी इंस्टिटूशन्स में उनके लिए जगह है पर अगर हम 90% लोगों को देखें उनके साथ 24 घंटा अन्याए हो रहा है 16 लाग करोड रुपए 20-25 लोगों का कर्जा माफ हुआ GST का पैसा है जनता का पैसा है किसानों का पैसा है मगर किसानों का एक रुपए माफ नहीं होता है और मैंने सरकार के अंदर से देखा है जब हमने किसान कर्जा माफ माफी की बात उठाई जब हम सरकार में थे तो रिस्पॉंस मिला कि ये ठीक नहीं है इससे किसान अलसी हो जाएगा मन्रेगा से गरीब व्यक्ति की आदत बिगड़ जाती है मतलब वो काम कर रहा है उसको आप उस काम के लिए पैसा दे रहे हो और उसकी आदत बिगड़ रही है और दूसरी तरफ 20-25 लोग है उनका 16,000,000 कड़ोर रुपय माफ हो रहा है उनकी आदत नहीं बिगड़ रही वो उसको पता नहीं विकास कहते हैं डिवेलपमेंट कहते हैं प्रोग्रेस कहते हैं पता नहीं क्या कहते हैं तो आपको दिखेगा कि ये जो सुने की चिडिया कही जाती है इसका पूरा का पूरा धन किसानों से, युवाओं से, दलितों से, आदिवाचियों से, पिच्रों से छीन कर ये 20, 25, 50, 200 कितने लोग हैं ज़्यादा नहीं हैं इनके और फनल होता है तो इसलिए हमने दूसरी यात्रा में नयाई शब जोड़ दिया और इस यात्रा में हमारा फोकस उस पे था कि किस प्रकार का अन्याय हो रहा है और हर कदम पे स्टूडन्स के पेपर लीग हो रहे हैं किसान को MSP नहीं मिल रही मजदूर को minimum wage नहीं मिल रही छोटे भी अपारियों को GST से दवाया जा रहा है मतलब हर स्टेप पे हर कदम पे लोग आ रहे थे कह रहे थे हमारे साथ ये हो रहा है मगर combined consciousness नहीं है एक व्यक्ति कह रहा है मेरे साथ अन्याय हो रहा है मेरे पास छोटे भी अपारी आए गुजुरात में उन्होंने कहा कि GST से नोट बंदी से हमें बहुत चोट लगी मगर उसी discussion में जो किसान के साथ हो रहा है वो उनको दिख नहीं रहा है वो देखी नहीं पा रहे है तो मेरे किलाब जो अन्याय हो रहा है वो मुझे दिख रहा है मगर मेरे भाई के साथ हो रहा है मुझे दिख नहीं रहा है तो यह बहुत जरूरी बात है क्योंकि जब तक आप अपने भाई के साथ जो अन्याय हो रहा है वो नहीं देखोगे तब तक कोई movement कड़ा नहीं हो सकता मैं जूडो करता हूँ और उसमें एक बड़ी interesting चीज़ है उसमें जब उसमें जमीन पर गिरना पड़ता है फेका जाता है व्यक्ति को तो जब पहले व्यक्ति शुरू करता है तो वो अपने आपको protect करने के कोशिश करता है जमीन पर गिरोगे तो फिर आप अपने आपकी रक्षा करते हो फिर थोड़ा advanced होता है फिर उसको बात समझ आती है वो जमीन की रक्षा करना शुरू कर देता है मतलब don't protect yourself, protect the mat और बड़े मज़े की बात दिखती है कि जब आप जमीन को protect करते हो तो automatically जमीन आपको protect करती है तो movement कैसे बनती है movement जब बनती है जब मैं अपने दर्थ को छोड़ कर मेरे side में जो खड़ा है उसके दर्थ की रक्षा करना शुरू करता हूँ automatically वो मेरी रक्षा करेगा उसको करना ही पड़ेगा तो ये एक mental leap की ज़रूरत है सबको दिख रहा है किसान को दिख रहा है मजदूर को दिख रहा है मगर एक दूसरे का दर्थ नहीं दिख रहा किसी को मेरा experience है दूसरी यातरा का आकरी बात देखिये आपने राहूल गांधी का नाम बहुत बार लिया कांचा जी मेरे दोस्त हैं उन्होंने नारे भी दे दिये ये राहुल गांदी नहीं है ये हिंदुस्तान में कोरोणों लोगों की फीलिंग है उनमें से मैं एक हूँ और आप मेरे उपर फोकस कर देते हैं बट भारत चोड़ो यात्रा में मैंने अपने आखों से देखा मैं अकेला नहीं चल रहा था लाकुल लोग चले थे मेरे साथ और एक्चली भारत चोड़ो यात्रा की स्ट्रंथ राहुल गांदी नहीं था भारत चोड़ो यात्रा की स्ट्रंथ वो बाकि लोग थे और यह हिंदुस्तान के दो expressions के बीच में लड़ाई है यह राहूल गांदी, मोधी, BJP, Congress के बीच में लड़ाई नहीं है। हिंदुस्तान के nature के अंदर दो आत्माएं हैं और यह उन दोनों आत्माएं के बीच में लड़ाई हैं। एक आत्मा कहती है कि हिंदुस्तान बीच से चलाया जाएगा, उपर से चलाया जाएगा, और सारे लोग उपर देखके, ओर्डर लेके इस देश को चलाएंगे। और यह एक सोचने का तरीका है हिंदुस्तान में, बहुत सारे लोग इसको मानते हैं एकसेप्ट करते हैं। और एक दूसरा तरीका है कि हिंदुस्तान को डी सेंट्रलाइस तरीके से, हिंदुस्तान के सब लोगों को सुनकर चलाया जाएगा, जिसको हम अगर आप धार्मिक तरीके से बोलना चाहते हैं, शिव की बारात बोल लीजिए। कि सब लोगों को जगे देके निर्णने लिया जाता है। जैसे योगेंदर यादव जी अभी बैठे हैं, बड़ी इंट्रिस्टिंग बात आपको बताऊं। तीन-चार महीने पहले उन्होंने हमें का देखिये हमें ये जो गैरंटीज हैं। हमें क्लियरली बता देना चाहिए देश को कि इंडिया संगठन इंडिया गटबंदन आएगा तो क्या करेगा। और आज मैंने इंसे पूछा कि आप बताईए ये जो हमने गैरंटीज देश के सामने रखी हैं। इससे आप खुश हैं तो इन्होंनों कहां मैं खुश हूँ। मगर बहुत chaotic discussion हुआ। chaotic discussion हुआ। क्योंकि ये एक्चली Congress Party की राहूल गांदी की खारगे जी की इंडिया गटबंदन की गैरंटीज नहीं है। ये एक्चली हिंदुस्तान की अवाज है। उसको हमने चुन चुन के चुन चुन के सुन सुन के निकाला उसको रिफाइन किया है। BJP ये काम करी नहीं सकती है। क्योंकि उनका तरीका सेंट्रलाइज है, उपर से बोलते है। नरेंदर मोदी जी रेडार की बात करेंगे। सब कुछ नरेंदर मोदी जी से निकलता है। उनके विजन में और RSS के विजन में ग्यान एक व्यक्ति के पास है। किसान के पास ज्यान ही नहीं, मजदूर के पास ज्यान ही नहीं है। बेरोजगार युवा को कोई समझनी है। IIT के डिगरी है तो पूरी दुनिया को समझ गया। यह थिंकिंग है। तो इसके किलाब हमारी लडाई हो रही है। हिंदुस्तान का सबसे बड़ा साइंटिस्ट, जितना उसमें ग्यान है, उतना ही ग्यान हिंदुस्तान के किसान में है। बस दूसरे तरीके का है। मैं बंगॉल गया। और वहां पे वो महिलाएं थी, इसी यात्रा पे महिलाएं थी, वो बीड़ी बना रही थी। उनके हाथ में जो स्किल थी, बीड़ी बनाती थी, उनके हाथ में जो स्किल थी, मैंने अपनी जिंदगी में कभी पहले नहीं देखी। मैंने ट्राइ किया, मतलब एक बीड़ी मतलब मैंने रोल करने की कोशिश की नहीं हो रही थी मुझसे। तो वो सानों का मतलब सानों की स्किल हो और उसका इस देश में कोई आधर नहीं हो रहा है उस महिला को आप financial support दीजिए उसकी मदद कीजिए Make in India उससे करवाई है और फिर देखें क्या मज़ा आता है तो ये दो अलग तरीकें की सोच की लड़ाई है इसमें हम सब एक साथ लड़ रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है और गबराने की कोई ज़रुवत नहीं है ये आप मत सोचिए कि बीजेपी आ गई Constitution को खतम कर देंगे ये कर दें कुछ नहीं इनमें इतना दम नहीं है ये नहीं कर सकते हैं ये इन्होंने मीडिया को capture कर रखा है ये आवाज बहुत करते हैं मगर सच्चाई और हिंदुस्तान हमारे साइड है धन्यवादा सच्चाई और हिंदुस्तान हमारे साथ है जिन्दाबाद राउल जी बहुत बहुत शुक्रिया